कैसे कोई एक ही चीज दो अलग फीलिंग्स दिला सकती है ये बात है जब मैं चुटियों में गाउं जाती थी पूरी जर्नी ही बहुत एक्साइटिंग होती थी पैकिंग से लेके ट्रावलिंग तक उफ लगेज में आधा से ज़ाधा समान तो मेरे बुक्स कॉपीज होते थे हमेशा यही सोचती कि गाउं जाके पढ़ाई करूंगी और सारी होमवक कम्प्लीट कर लूंगी कार के मिरर में पीछे चूटते हुए शेहर को देख के इतनी एक्साइटमेंट होती लगता था जल्दी से गाउं आ जाए वहाँ पहुशते ही धमाल शुरू कजन्स के साथ खेल कूद में छुटिया कब बीच जाती पता भी नहीं चलता और वापस आने का समय हो जाता लोटते वक्त उसी कार के मिरर में छूटते हुए गाउं को देख के काफी सैड फील होता था और इस बात की खुशी होती थी कि नेक्स्ट यर फिर आएंगे